कितने पैसे कमाए है Fast and Furious सागा ने क्या होगी Fast and Furious के 9 चाप्टर की स्टोरी क्या ये फिल्म होगी Fast and Furious फ्रेंचाइजी की लास्ट मूवी नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रिशा और आप सभी का स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में आप जितना भी तेज भाग ले मगर अपने पास से नहीं भा सकते Fast and Furious सागा के 9 चाप्टर होगा Fast and Furious की मूवी पिछले 2 डेकेट से आ रही है और फैंस के बीच आज भी उसकी हर एक मूवी के लिए क्रेस सेम है जून 2021 को रिलीज होने वाली इस फिल्म को Justin Lin डिरेक्ट कर रहे है इस फिल्म को Justin ने Daniel Casey के साथ मिलकर लिखा है इस फिल्म की स्टोरी में इस फिल्म के विंडीजल इस फिल्ममें रोड्रिगिर्स, ट्राइस गिपजिन, जॉन सीना के साथ, क्रिस लोड्राकिस, ब्रिजिस, जॉर्डाना ब्यूस्टर, नाथली इमानुवल, सुंग कांग, हेलन मिरर और चार्ली स्थियोरॉन भी आहम भूमिका में नज़र आएंगे। इस फिल्म में 2017 में आई फास्ट अंफ्यूरियस की ही कहानी को आगे दिखाया जाएगा। इस फिल्म में डॉमिक टॉरेटो और उसकी फैमिली जेकब को फेस करेंगी। भाई फ्लेटी ओर्टिस की भूमिका निभाती हुई नज़र आएंगी। जॉन सीना, डॉम और मिया के भाई जेकब के रोल में नज़र आएंगे जो की एक मास्टर थीफ असासन और हाई परफॉर्बंस ड्राइवर है। जॉर्डेना, बुरिस्टर, मिया के रोल में नज़र आएंगे जो की डॉम की टीम मेंबर में से एक है। चारली तेयरोन, क्रिमिनल मास्टर माइंड और साइबर टेरिस, साइफर की भूमे का निभाते नज़र आएंगे। F9 की ओरिजिनल रिलीज डेट एपरल 2019 थी। 2019 में ये फिल्म फास और फ्यूरियस के स्पिन ओफ, हॉब्स और शॉक के कारण रिलीज होने में डिले हो गई थी। जिसके बाद पैंडमिक के कारण रिलीज होने में इसे काफी टाइम लग गया। इस फिल्म के आने का इंतजार तो सबको है, मगर इसी के साथ ये क्वेस्टन भी है कि फान्स किस सरफ से ज्यादा पूछे गए थे कि क्या ये फिल्म इस फ्रेंचाइजी की लास्ट होगी। तो आप सबके लिए अच्छी ख़बर ये है कि अभी इस फ्रेंचाइजी की दो मूवीज और बनेंगी, F10 और F11 तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले। ये कहानी लिखी है मुस्कान गुपता ने, धन्यवाद।